महान तमिल कवी तिरू वल्लुवर्जी ने लिखा है पुत्तियल उलगत्तुम इंडुम पेरलरीदे उप्पुरविन नल्ल पिरा स्वर्ग और धर्ती पर मानो सेवा से बहतर करम खोजना कठिन है माननिय प्रधान मंत्री के नित्रित्व में वित्त मंत्राले और कॉर्पोरेट कार्य मंत्राले देशवासियों की सेवा का उनका उतेश्य पूरा करने के लिए प्रतिबध है माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदीजी के नित्रित्व में वित्म अंत्राले सुशासन और लोककल्यान की भावना को लेकर इन सिद्धानतों और पहलों के साथ आगे बढ़ रहे हैं पहला प्रात्मिक मीतियों में ऐसे बदलाव लाए जाएं जो बजट संबंदी प्रक्रियाओं की कार्यक्षमता बढ़ाएं बजट घोचना की तारिख को अग्रिम रूप से एक महिने से घटाया रेलवे बजट को मुख्य बजट से जोड़ा गया प्लान और नॉन प्लान ब्याई का विलाई किया गया इस तरह सूक्षमत पर जरूरी बदलाव लाए गये दूसरा सरकार की जिम्मेदारी ये है कि वह कमजोर की साहता करे और उन्हें वित्तिय धाराओं से जोड़े इसी सोच ने आकार दिया विश्व की सबसे बड़ी वित्तिय समावेशन योजना को जन्धन योजना के जरीए करोणों देशवासियों के बैंक खाते खुले गए जिससे जैम यानि जन्धन आधार और मुबाइल को एक साथ जोड़ कर डीबीटी के जरीए करोणों खातों में सीधे लाब पहुचाया गया जिसकी वज़स से कुवीड महामारी के समय राष्ट्र अपने नागरिकों की तुरंच सहायता कर पाया और हर एक देशवासी की सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित हो इसके लिए कम प्रीमियम पर प्रधानमंत्री जीवन जोती बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का शुभारम किया गया कमजोर वर्गों के लिए अटल पेंशन योजना शुरू की गई काले धन और प्रश्टाचार के लिए देश में कोई जगे नहीं है और माननिय प्रधान मंत्री ने समय समय पर इस पर जोर दिया इसके लिए उन्होंने नोट बंदी का ठोस कदम उठाया ताकि देश से काला धन मिटे और देश की अर्थ व्यवस्था नियमित रूप से बढ़े आगे देश को काले धन के विरुद्ध लड़ाई में अंतर राष्ट्रिय संधियों और नए नियमों का साथ मिला चोथा डिजिटल अपनाओ, नकद लेन देन में कमी लाओ और धस्टा चार पर नियंतरन लगाओ नोट बंदी से डिजिटली करण को बढ़ावा मिला भारत के स्वदेशी डिजिटल प्लाटफॉर्म यानि की युनिफाइट पेमेंट सिस्टम से आज भारत डिजिटल भुक्तान में विश्व का सबसे बड़ा उपभुकता बन चुका है डिजिटल मिकल्पों को भुक्तान में ही नहीं बलकि वित्त, कर्व और कंपनी संबंधी कानूनी कारियों के लिए भी मान्यता मिल गई है पाँचवा देश के काया कल्प के लिए बड़े बदलाव जरूरी है और इस सोच का परिणाम है GST यानि Goods and Services Tax जिसमें बढ़त और सकारात्मक नतीजे लगातार प्राप्त हुए है और इसे अभूत पूर्वगती से देश में आधुने का अधार भूत धाचो का निर्मान हो रहा है और करोणों देशवासियों की जिन्दगी में सकारात्मक बदलाव आ रहे है GST को लागू करने में दोहरी रण मीती अपनाई गई प्रक्रिया को आसान बनाया गया घैर जरूरी ब्याय और धोके बाजी पर नकेल कसी गई नतीजा टैक्स भागीदारी को बढ़ावा छटवा राज्यों की एहम भूमिका को सराना और उनकी वित्तिय से हत्मे सुधार लाना केंद्र ने राज्यों का हिस्सा बढ़ा दिया सात्वा मौजूदा संस्थानों को मजबूती और नए संस्थानों वसेवाओं का निर्मा विकास और नियमों के दोहरे लक्ष को पूरा करने के लिए कई नई पहले शुरू की गई जब कोविड का प्रभोप फैला तब डर का माहौल था ऐसे में व्याय कार्य को जरूरी सेवा के अंतरगत लाया गया ताकि भुक्तान में कुई बाधा ना आये आपात कालीन सेवाओं को एक साथ जोड़ा गया नियमों में छूप दी गई ताकि कोविड संबंदी जरूरी सेवाओं और सामगरियों की कमी ना हो पुनर्वास के लिए पैसों की गती को रुकने ना दिया गया वैक्सिन निर्मान, खरीर और संचालन के लिए पूंजी उपलब्द कराई गई MSM इस को गारंटी स्कीम का अधिक्तम लाव मिला माननिय प्रधान मंत्री के मार्ग दर्शन में एक अनोखी पहल आत्म निर्भर पैकेज की शुरुवात की गई जिसका मूल्य लगभग 21 लाख करोड रुपय था COVID के दोरान कई बुद्धी जीवियों की ये राय थी कि इस महामारी का असर भारत में लंबे समय तक रहेगा पर माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के फुशल नित्रित्व में इस स्थिती पर मजबूती से काबू पाया गया IMF और विश्व बैंक ने भोशित किया है कि इस साल अन्य बड़े अर्थब्यवस्थाओं के मुकाबले भारत की अर्थब्यवस्था सबसे तेजी से बढ़ेगी इन प्रयासों का लक्ष है जनता की सम्रिध्धी महत्मा गांधी के आध्यात्मक मार्ग दर्शक श्रेमद राज चंद्र के शब्दों में भागय शाड़ी हो तो तेना आनन्दमा बीजाने भागय शाड़ी कर जो अपनी सम्रिध्धी के खुशी में औरों को सम्रिध्ध बनाईए